लेटेस्ट टेक निउस पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और साथ में बेल आइकन को भी ओन कर दीजे ताकि आने वली लेटेस्ट टूडियो आप सबसे पहले देख सके नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है और दोस्तों जैसे आप सबी को पता हो कि शाओमी की रेड्मी नोट फाइब मतलब की रेड्मी फाइब प्लेस डिवाइस को खल से एक नया सिरीस का ब्रे रोलिंग आउट होना स्टाट हो चुका है जिसका वर्जन है 10.2.3.0 का स्टेवल अपडेट लेना है जैसे कि बॉलर्स बैट्स वान विकट्स के पर आल रांडर्स साथ नदस्ता गेम स्टाट करने के लिए आपको हंड्रेड रुपे का बोनस पॉइंट मिल जाता है अगर आपको बोनस पॉइंट लेना है तो नीचे डिस्क्रिशन में लिंक से डाउनलोड कर लिजे और मेरा रेफर कोड यूज़ कर लिजे जादे इंफोर्मेशन के लिए डाउनलोड के लिए नीचे डिस्क्रिक्शन में लिंक है वासे पासानी से इस अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते है तो दोस्ता हम बात कर रहे थे कि शामी की रेड्मी नोट 5 मतलब कि रेडमी 5 प् पीचर मिल चुक है और क्या क्यों चेंजे सबको रेडमी नोट 5 में देखने को मिल चुका है तो बिना टेमेश्ट की अपर वीडियो को स्टाट करते हैं तो चले दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तों फाइनल अब देख सकते हैं लबग 5-6 महिनी के बाद रेडमी नोट 5 डिवास में एक नया अपडेट रिलीज होना स्टाट हो चुका है जिसका वर्जन 10.2.3.0 का स्टेबल वर्जन है और दोस्तों इस अपडेट का साइज देख सकते हैं सिर्फ 94 MB की साइज ह और दोस्तों अब देख सकते हैं इस अपडेट के बाद ने आपको Android Security पैच लेए साथ ने पूरानी Bugs फिक्स हो चुके हैं और कुछ छोटे मोटे चेंजिस भी आपको देखने को मिल चुके हैं और दोस्तों अगर आपको इजो अपडेट नहीं मिले तो थोड़े दिन वे काफी फास्ट और स्मूथ हो चुका है अब किसी भी अप्लिकेशन को उपन करते हो काफी फास्ट अरिके से उपन हो जाता है तो दोस्ता अब देखने को मिल चुका है तो सबसे पहले दोस्ता आपड़ फोन सेक्शन में जानेक बाद आंडर वर्जन आपको Android 8.1 मत्मकी और पर देखने को मिल जाता है तो सबसे अपडेटर सेकुर्टी में आपको एक नापी फिक्स हो चुका है वह आपको छोटा सा चेंज देखने को मिल जाता है जो कि Android आपको देखने को मिल जाएगे और इसके बाद हम सेटी में जाकर वन बैवन आपको शो करेंगे क्या कुछ आपको नए चेंज देखने को मिल आए और कुछ फीचर आपको मिसिंगे तो कापेसरी लोगों की मुझे कमेंट्स मिल रहे थी आपर डूएल 4G का फीचर मेला है क आपको डार्क मोड का फीचर अभी तक देखने को नहीं मिला क्योंकि कापीसे लोगों के मुझे के मिल रहे थे उसका आगे देश सकते आपको रीडिंग मोड में एक नया फीचर मतले करे अप्षेन अड़ होचुका है, गूड़ नैट सुरिट के एक नया उपषेन देखने क मिल सकता है Redmi Note 5 में उसके बाद दोस्ता नीचे दे सकते हैं सेटी में क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिला है आपको Clock Format कभी नए फीचर देखने को नहीं मिला है तो मैं उसको नहीं बता हूंगा साथ में दोस्ता नीचे दे सकते हैं आपको बैटरी परफरमांस आपको अच्छ को मिला है मेरे Redmi Note 5 में नेधु तक Redmi Note 5 को चार्ज नहीं के फिर भी दोस्ता आपकी दे सकते हैं थेकने को मिलता है और चैसा बैटरी परफरमांसी देखने मोड़े भी पे अकाउंट है लेकिन दोसके नीचे देशाथ है एप लॉक में आपको क्या कुछ नहीं चेंजेस देखने को मिला है तो 10.2 सीरीज अप्लेट के बाद आप देशाथ ही फीचर मतलब कि लिए फीचर करना पड़ेगा बढ़ता है दोस्तों नेक्ट चेंज लोग दोस्तों के बाद चिंजेस आपको देखने के मिल्ल जाए जैसरे कि लॉक स्टैल सपीने को मिल जाए आप अपने नहीं इस्टॉल की है तो नहीं पे हैं इतिम के उपर ऐब को ने का छूटासा सा स्टम डेखने को मिल जएगा तो जो भी है नहीं इतिम इस्टॉल के तो उसके पर करने में आसे क्टानी हो जएगी सामें तो सब्सक्याष 어머, ऐसे नीच और दोस्तों जो feature पहले से देशे तबको alpha testing में मिल चुका था लेकिन आप देश सकते सभी device में सभी users को one by one धिरी धिरी करके rolling out होना start हो चुका है तो दोस्तों आपके device के file manager में dark mode का feature मिले कि नए मिले मुझे comment box में ज़रू पता ना अगर आपको dark mode का feature नए मिल तो एक बार file manager को system में जाने के बाद update ज़रू कर लिजी इसके बाद दोस्तों next changelog features के बार में बात करें तो आपको tools में calculator में नए feature देखने को मिल चुका है अगर आपको किसी भी चीज का percentage निकलना है तो दोस्तों आपको total value plus उसके नीचे आपको टाइप कर देखने को मिल जाएगा साथने दोस्तों ages का भी इनना option देखने को मिल चुका है जिसके मद से दोस्तों किसी भी वेक्ति का total age कितना हो सारा find out कर सकते है टाप पे आपको देख सकते हैं उसके बाद नीचे देखने को मिल जाएगी कितना ages complete हो चुका है next birth date कितना है सारी information आप इसी तरह से निकाल सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस अप्लिकेशन के आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाएगे लेकां दोस्तों अप देख सकते हैं गेम सपीड बूस्टर मा अभी तक कुछ नया फीचर देखने को नहीं मिल नहीं आपको गेम टर्फो का फीचर देखने को मिला है और जो इसके लेएपको और भी इनेक टभलेट का इंताबड़नी का इंतेजार करनापड़ेगा अभी तक देख सकते हैं आपको system का sound recording option देखने को नहीं मिला है तो game lovers के लिए काफी आपको bad news है आपको और भी next update का इंतजार करना पड़ेगा तो दोस्ता Redmi Note 5 में आप देख सकते हैं इस आपड़ेट को इंस्टाल करने बाद आपको छोटे मोटे changes देखने को मिल रहे है तो इसी तरह से मैं one by one आपको show करने वाला हूँ इसके बाद दोस्ता next changes देख सकते हैं आपको 3D touch का feature देखने को मिला है Redmi Note 5 में अब देख सकते हैं किसी भी अप्लिकेशन में आपको long press करने बाद आपको 3D touch का feature देखने को मिल जाएगा किसी भी अप्लिकेशन की shortcut देख सकते हैं किसी भी टैप और आसनी से आप switch हो सकते हैं 3D touch के मादेम से और 3D touch का feature से common हो चुका है सभी device में मिलना start हो चुका है दोस्तों कुछ लोगों ने मुझे पूचाता कि Redmi Note 5 या फिरेडमी के किसी भी डियोस में चार्ज की animation किस तरह से नेमल कर सकते हैं जो कि Game Turbo का animation किस तरह से नेमल कर सकते हैं दोस्तों अब देसे मेरे Redmi Note 5 में Game Turbo का animation इनेमल हो चुका है तो इसके लिए को क्या करना पड़गा आपको एक theme इस्टाल करें पड़ेगी जिसका नाम है mix pro अगर आपको mix pro themes के बार में डीटेल चाहिए तो मैं को Sunday special वीडियो में themes के वीडियो आपको देने की कोशिश कर दू तो दोस्तों अब देसे इस अब्रेट को इंस्टाल करें बाए Redmi Note 5 में अभी तक आपके Redmi Note 5 में back portrait mode देखने को नहीं मिला है तो दोस्तों बैक portrait mode देखने को मिलेगा कि नहीं मिले इसके बार में कोई भी information Xiaomi की तरब से देखने को नहीं मिले साथ में दोस्तों आप देसे आपको अच्छे तरह से देखने को मिल चुक है बस दोस्तों मैं आपको यह कहने चाहूँगा कि कैमरा का जो quality थोड़ी बहुत यह इंप्रोव हो चुक है special for front camera लेकिन बागे किसी भी प्रकार कपको नए feature देखने को नहीं मिला है और दोस्तों अगर आपके Redmi Note 5 में कुछ न टेक केर